Hello everyone, good morning, Radhe Radhe आप सभी को। सो गाइस, अभी morning के बजे हैं छः बज के कुछ मिनट हुए हैं, यानी छः बजे से हमारी जो morning की क्लास है वो स्टार्ट हो जाती है। तो हस्बैंड को मैंने उठा के उनको अंदर बैठा दिया है, लैपटॉप पे वो बैठ गए हैं। मैं लग गई थी झाड़ू लगाने के लिए और अभी बच्चे सोकर उठ गए हैं, जस्ट मैंने अभी उठाया है उनको, क्योंकि मुझे साफ़ सफाई करते करते ही बच्चों को भी बोलना पड़ता है बेटा उठ जाओ, बिस्तर समेट दो, तय बना दो, तब जाके वो बच्चे मेरे उठते हैं दोनों। और मैंने इन दोनों को माउथ वॉश के लिए इधर लगा दिया है, दोनों आ, स्कूल जाएंगी। और मैं भी थोड़ी सी एक्सरसाइज वार्म अप वगैरह कर लेती हूँ, क्योंकि क्लब में तो हो जाता है आधे घंटे में, इतने मैं morning में काम करती रहती हूँ तो मुझे इतना टाइम नहीं मिलता कि मैं जो morning का वर्कआउट चलता है उसमें थोड़ा सा वर्कआउट कर पाऊँ। तो मैं अपने आप से ही ट्वेंटी परसेंट रोल कर लेती हूँ। और आज धुलेंगे कपड़े भी बहुत सारे इकट्ठे हो गए हैं, और दो से तीन दिन अगर कपड़े ना धुलें तो बहुत सारे कपड़े इकट्ठे हो जाते हैं, क्योंकि डबल डबल कपड़े पहनते हैं, रात को कोई और से, दिन में कोई और से, तो इसीलिए कपड़े ज़्यादा हो जाते हैं। और अभी मैंने मोटर चलवाई है, समरसेबल का पानी हम लोग यहाँ पे भर लेते हैं। पीने के लिए मैं अलग से रखती हूँ, क्योंकि जो टैंक रखे हैं छत पे वो जल्दी जल्दी साफ़ नहीं होते हैं, तो उसका पानी हम लोग नहीं पीते हैं। पीने के लिए मैं अलग से एक्स्ट्रा भर के रखती हूँ।
तो मैंने भी
ब्रश वगैरह कर लिया था, इतने ही बच्चों का टाइम हो गया था, तो बच्चों ने बोला मम्मी आ, आप ना कुछ ऐसा नाश्ता बना दीजिए जो कि जल्दी बन जाए। तो मैंने सोचा चलो सबसे जल्दी तो जवे बन सकते हैं, क्योंकि जवे के लिए ना मुझे बहुत ज़्यादा सब्जियां काटनी नहीं पड़ेंगी। कपड़े डाल दिए हैं मैंने धोने के लिए, क्योंकि कपड़े ज़्यादा हो गए हैं, तो मैंने पानी भर के उसमें सरफ डाल दिया है और जो कपड़े हैं हस्बैंड की शर्ट वगैरह पहले मैं वही डाल दूँगी, पैंट धोऊँगी बाद में। और इधर मेरे जवे बन के तैयार हैं, तो जबों को मैंने पहले भून लिया था, उसके बाद तड़का लगा दिया था। थोड़ी शिमला मिर्च और एक प्याज डाली है मैंने इसमें, आलू नहीं डाले हैं। थोड़ा सा हरे धनिए के पत्ता डाल देते हैं तो उससे खुशबू और ज़्यादा अच्छी आती है, मतलब ज़्यादा अच्छी आती है और टेस्टी भी लगते हैं खाने में। तो ये आ, मुझे लगता है I think Holi से पहले मैंने बनाए थे जबे, अभी होली के बाद पहली बार बन रहा है। तो मैदा के होते हैं जबे, तो हम लोग बहुत कम खाते हैं, यानी कभी-कभी, ज़्यादातर हम लोग पोहा खाते हैं या ब्रेड वगैरह मैं बच्चों को नाश्ते में बना के दे देती हूँ, या ज़्यादातर बस सिंपल पराठे और सब्ज़ी वगैरह ही रहती है। और अभी देखिए क्या हाल हो गया है किचन का, बच्चे चले गए हैं स्कूल और अब मैं इस पूरी किचन को समेटूंगी। जितने भी बर्तन बाकी ख़राब पड़े हुए हैं यानी धुलने के, वो साफ़ करके रख दूंगी। इधर हस्बैंड भी जा रहे हैं, तो हस्बैंड जा रहे हैं अभी पूजा करने के लिए, वो दूध निकाल रहे हैं थोड़ा पूजा मंदिर में चढ़ाने के लिए, पूजा के लिए। तो यहाँ पे मैं बना रही हूँ अपने लिए एक Face Pack, जिसमें आ, मैंने मुल्तानी मिट्टी ले ली है, चंदन का जो Face Pack आता है वो ले लिया है, उसका पाउडर थोड़ा सा और इसमें मैंने शहद वगैरह बेसन मिला के और Face Pack बना के फ्रीज में रख दिया है, थोड़ा ठंडा हो जाएगा तब मैं लगाऊंगी उसमें। और हस्बैंड जी पूजा कर ली है और उनके लिए बना रही हूँ मैं शेक, क्योंकि हस्बैंड सुबह में नाश्ता या खाना नहीं खाते, वो शेक पी के ही जाते हैं। तो यहाँ पे मैं उनके लिए फार्मूला वन तीन चम्मच और शेक मेट डाल रही हूँ दो चम्मच, और अच्छे से ये बन जाएगा, काफ़ी थिक हो जाता है और हस्बैंड का पेट भर जाता है। इसमें आज वज़न के अकॉर्डिंग प्रोटीन वगैरह मिल जाता है, तो उनकी भूख जो है वो शांत हो जाती है। हस्बैंड भी चले गए हैं और मैं कपड़े निकाल ली हूँ, मशीन में धुल गए थे शर्ट वगैरह, तो वो डाल रही हूँ मैं धो धो के। आ, मशीन में ही धुल जाते हैं वैसे तो, लेकिन फिर भी मैं थोड़ा सा एक एक बार पानी निकाल के और जो पानी वाला पाइप होता है ना वो मशीन में लगा देती हूँ और फिर से उसमें धुलते रहते हैं और सूख भी जाएंगे। तो ये सूख के जब सूख जाएंगे तो मैं निकाल लूँगी उसके बाद। तो अब देखिए मैं पूरी किचन को दोबारा से साफ़ कर रही हूँ और अभी लंच भी बनेगा तो ये फिर से साफ़ होगी और ऐसे ही तीन से चार बार मेरी किचन मुझे साफ़ करनी पड़ती है। तो मतलब ये है कहने का कि मैं बिल्कुल भी गंदगी पसंद नहीं करती हूँ चूल्हे पे या किचन में, और ना ही सामान को बिखरा हुआ पसंद करती हूँ और सारे सामान मैं किचन में एकदम सेट से रखती हूँ लगा के। तो यहाँ पे मैं अपने लिए शेक बनाया है मैंने और हस्बैंड जी अंदर बैठे थे, मुझे पता नहीं था कि वो चले गए हैं ऑफिस, क्योंकि मैं काम में लग जाती हूँ तो मुझे होश नहीं रहता हस्बैंड जी कब जाते हैं और कब नहीं। तो वो अंदर चला चला रहे थे फ़ोन यानी लैपटॉप वगैरह, तो वो काम कर रहे थे अपना, तो वो अभी गए हैं जस्ट। और मैं शेक भी पी लूँगी और पूरे किचन की ये देखिए मैंने साफ़ सफाई कर दी है और ग्लास वगैरह धो के रख दिए हैं अच्छे से और सारा काम हो गया है लगभग। अभी कपड़े कुछ रह गए हैं तो वो धुल रहे हैं और मैं अब लगा रही हूँ यहाँ पे ऑयल बालों में। तो आज मेरे बाल धुलेंगे तो मैं जड़ों में ना थोड़ा-थोड़ा अपने जो उंगली के पोरवे होते हैं उनसे बालों में थोड़ी सी हल्के हाथों से मसाज कर ली है मैंने। और जो मेरा शेक है उसको भी मैं धीरे-धीरे पी ले रही हूँ। बालों का जूड़ा बना लिया है पीछे को ताकि आगे को फेस पे को ना आए, क्योंकि मुझे Face Pack लगाना है। तो Face Pack मेरा रेडी है और फ्रिज से निकाल कर लेकर आई हूँ, तो बहुत ही ठंडा ठंडा लग रहा है, बहुत मज़ा आ रहा है इसको फेस पे लगाने में। <laughs> मुझे बहुत अच्छा लग रहा है और इससे जो फीलिंग है लगाने के बाद मतलब इरिटेशन नहीं होता है, बहुत अच्छी वाली फीलिंग आती है, बहुत अच्छा लगता है। तो इसको मैं दस मिनट लगा के रखूँगी। <laughs> भूतनी बन गई ना मैं। तो अभी Face Pack लगाया हुआ है मैंने और इधर भी धूल वगैरह आ जाती है ना, ये बाहर का मेरा लॉबी है तो इसमें धूल वगैरह आती है जाल से, बहुत ज़्यादा धूल आ जाती है, थोड़ी सी भी हवा चले तो भी बहुत ज़्यादा धूल आती है। तो उधर भी मैंने साफ़ सफाई कर दी है। और किचन जो है मेरा वो ओपन है, तो इसलिए किचन की भी बहुत ज़्यादा मुझे साफ़ साफ़ सफाई रखनी पड़ती है। और मैं देखिए ये ना भारती का ब्लॉग आता है मैं टीवी पे, तो मैं इसको देख रही थी, तो मुझे ना भारती के जितने भी ब्लॉग होते हैं वो बहुत अच्छे लगते हैं। मैं आ, भारती की एकदम बड़ी फ़ैन हूँ तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, बहुत मुस्कुराती हूँ, हंसती हूँ, इन्हें देख के खुश रहती हूँ, क्योंकि वो ब्लॉग ही कुछ ऐसे बनाते हैं जिसमें मतलब थोड़ी सी कॉमेडी वगैरह भी करती हैं तो बहुत मज़ा आता है मुझे। जैसे कि बच्चे स्कूल चले जाते हैं, हस्बैंड ऑफिस चले जाते हैं, तो मैं अकेली रह जाती हूँ घर पे, तो बस मैं इसी को देख देख के खुश होती रहती हूँ और मुझे बहुत अच्छे लगते हैं भारती के ब्लॉग। आप भी देखा करिएगा भारती ब्लॉग, तो मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। आप देखते हैं कौन कौन देखते हैं भारती के ब्लॉग को, मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और भारती के कौन कौन फ्रेंड हैं मुझे ज़रूर बताइएगा <laughs> क्योंकि भारती मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। और मैं आ गई थी नहा के और मैंने बाल वॉश कर लिए हैं, देखिए कितने अच्छे से, और बहुत अच्छा फील हो रहा है। आज मैंने अपना टॉप पहना है, ये वाला टॉप जो है मेरी बेटी ज़्यादा पहनती है, मैं कम पहनती हूँ। तो मैंने स्टार्टिंग में बहुत पहना था, अभी मेरी बेटी पहनती है। तो अभी लगाऊंगी मैं थोड़ा सा मॉइस्चराइज़र बेबी क्रीम, तो मैं यही लगाती हूँ घर में। तो बाहर जाती हूँ तो हल्का फुल्का मेकअप वगैरह कर लेती हूँ, वरना घर में तो मैं हमेशा बेबी क्रीम ही लगा के फेस पे रखती हूँ। तो बालों को मैंने अच्छे से सुखा लिया है, काफ़ी अच्छे आ, हो गए हैं, लेकिन बाल जो है ना मेरे बहुत ज़्यादा मतलब हल्के भी हैं और बहुत ज़्यादा छीदे हैं you know, और बहुत ज़्यादा पतले बाल हैं मेरे, बहुत ज़्यादा मोटे नहीं हैं, क्योंकि स्टार्टिंग से ही मेरे बाल ऐसे ही हैं, है ना। तो अभी आ गई हूँ मैं किचन में, और किचन में मैं आज बना रही हूँ nariyal ki barfi, और इतने सारे ड्राई फ्रूट निकाल लिए हैं मैंने, और इसमें डालूँगी मैं थोड़ा सा खोया भी। तो मैं आधा किलो खोया लेकर आई थी और बाकी सारे ड्राई फ्रूट हैं, और मखाने और गोले को मैं पीस लूँगी मिक्सी में, और उसके बाद मैंने ये बनाए हैं बर्फ़ी। तो मैंने पहले चाशनी बनाई थी चीनी की, उसके बाद सारी चीज़ें इसमें ऐड कर दी थी, और मैंने हरी इलायची जो है खुशबू के लिए वो इसमें ऐड कर दी थी, चार से पाँच इलायची। और इसमें समथिंग मेरी ढाई सौ तीन सौ ग्राम मेरी चीनी लगी है। और ये मेरी बर्फ़ी नारियल की बनके तैयार है, क्योंकि ये नवरात्रि चल रहे हैं तो बच्चों का कुछ मीठा खाने का मन कर रहा था, तो मैंने सोचा चलो मैं तुम्हें घर पे अपने हाथों से नारियल की बर्फ़ी जमा के दूंगी, तो इसीलिए मैंने ये बर्फ़ी जमाई है और बहुत ही टेस्टी बनके तैयार हुई है। आप चाहें तो इसमें सूजी भी ऐड कर सकते हैं, बट मैंने सूजी ऐड नहीं की है। इसमें नारियल मैं दो नारियल लेकर आई थी, तो दोनों नारियल को मैंने घिस के कद्दूकस करके तब ये मैंने बर्फ़ी जमाई है। तो बहुत अच्छी है और बच्चों को बहुत पसंद आती है। अभी बनाऊंगी मैं खाना। nariyal ki barfi मैंने पहले ही जमा के रख दी थी और खाना मेरा बना नहीं है, बच्चे स्कूल से आने वाले हैं तो वो खाना मांगेंगे। तो मैं यहाँ पे बना रही हूँ भरवा तोरी की सब्ज़ी। किस किस की फेवरेट है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और यहाँ पे मैंने चार तोरी लेकर आई थी रात, तो बहुत ज़्यादा महंगी है मार्केट में अभी तोरी की सब्ज़ी, तो इसीलिए बस आधा ही किलो लेकर आई थी। तो भरवा बनाऊँगी ना तो थोड़ा सबके लिए हो जाएगी इसलिए। तो मैंने दो प्याज एक टमाटर को मैंने मिक्सी में डाल के पीस लिया था और चावल बनने के लिए रख दिए हैं कुकर में इधर। और ये देखिए मसाला पीस लिया है। वैसे इसकी जो फुल वीडियो है मैं वो शूट नहीं करती हूँ रेसिपी की, वो आपको मेरी शॉर्ट वीडियो में देखने को मिलेगी, तो आप ज़रूर देखिएगा भरवा तोरी की रेसिपी, है ना।
तो ये बहुत ही टेस्टी लगती है। इसमें सारे मैंने बेसिक मसाले डाल लिए हैं, थोड़ा सा नमक स्वाद अनुसार और गरम मसाला भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अब इसको मैंने अच्छे से भून के और तोरी में भर दिया था, जितनी भी तोरियाँ थी मेरे पास, और मैंने थोड़ा पानी पहले ही डाल के रख दिया था और इनको बनने दिया था। ये बन के तैयार हो गई हैं। पानी बिल्कुल नहीं बचा था इनके अंदर क्योंकि मैं रख के कढ़ाई भूल गई थी तोरी को। तो ये थी हमारी आज की लंच थाली। और लंच करने के बाद आ, मैंने फिर से Face Pack लगाया था अपने फेस पे क्योंकि टैनिंग बहुत ज़्यादा हो रही है मेरे फेस पे। तो मेरा ऊपर का पोर्शन है तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है मुझे ऊपर और मतलब बिना हवा के बिना पंखे के तो हम लोग बैठ ही नहीं सकते। तो जितने भी कपड़े धुले थे वो सूख गए थे तो उनकी मैंने तय बना के रख दिया था अंदर फोल्ड करके। इधर मेरा क्लब स्टार्ट हो गया था इवनिंग वाला जो इवनिंग में चलता है तो ये भी छः बजे से सात बजे तक ही चलता है। तो यहाँ पे भी न्यूट्रिशन की जानकारी दी जाती है।
क्यों? जब फैट लॉस करते हैं तो हमारा साइड में मसल मास वो धीरे धीरे बढ़ जाता है। थर्ड जो है वो हमारा प्रॉपर न्यूट्रिशन। प्रॉपर न्यूट्रिशन का मतलब है कि फैट लॉस तो वेट लॉस में चाहिए तो हमें दोनों में न्यूट्रिशन, बट फैट लॉस करने में मेजर जो रोल अदा करता है वो करता है हमारा कैलोरी इंटेक के साथ साथ प्रोटीन इंटेक को पूरा करना। Weight loss.
हे गुड इवनिंग गाइस, अभी शाम हो गई है और शाम नहीं हो गई है गाइस, रात के साढ़े नौ बज चुके हैं। <laughs> और मैं जा रही हूँ सोने के लिए। बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही है, गरम गरम हवा लग रही है कमरे के अंदर। और मैं ना अभी शॉप पे गई थी बराबर वाली भाभी की, तो ये लिपस्टिक लाई हूँ। अभी मैंने लिप्स पे लगाई हुई है और लाइट शेड है, बहुत प्यारी लग रही थी मुझे तो मैंने ले ली। ये कंघा, ये कंघा बहुत अच्छा है, मेरे पास पहले था ऐसा कंघा, तो वो ना आ, मेरी जो छोटी वाली बेटी, मेरी ये छोटी बेटी है ना, इसने वो ख़राब कर दिया, दांत चाप के उसके चाप लिए सारे दांत उसके।
पर्पल लेके आई हो? नहीं, झूठ बोल रही है मम्मी, झूठ बोल रही है।
यस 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 ये देखो मेरा फ़ोटो
अरे ट्रेन चला दी होगी।
इस मम्मी, इन मम्मी का सच मत मानना, झूठ बोल रही है, जो भी बोल रही है।
मेरे फ़ोटो।
नहीं, हम सच बोल रहे हैं।
झूठ बोल रही है, झूठ बोल रही है ये।
सच बोल रहे हैं मम्मी। बिल्कुल सच।
सच नहीं बोल रही है, मैंने कुछ
मम्मी बिल्कुल
दो कंघे
भी नहीं करा,
सच।
खराब कर दिए किट्टू ने, दो कंघे।
मैंने कुछ भी नहीं करा यार। मम्मी क्यों पड़ी हुई है मेरे पीछे पे?
<laughs>
पप्पू को आ गया है गुस्सा।
कह रही है मेरे पीछे पड़ गई हो तुम तो।
तो अपने को आ गया है गुस्सा।
तो गाइस मैं जा रही हूँ अब सोने के लिए, नींद आ रही है बहुत तेज वाली।
<laughs> चलो।
मेरे बाल खिंच गए
मम्मी पियोगी मम?
गाइस। मेरे नाक में नॉच पिन ज़्यादा अच्छी लगती है कि ये फूल? अरे हटा, कब का भरा हुआ है ये?
मम्मी मम्मा भी ले आओ मम्मी।
अरे मुझे नहीं पीना।
पी लो पी लो।
नहीं, ताजी भरा ना होगा। झूठा है तेरा।
हम्म। <laughs> प्यार बढ़ेगा।
<laughs> ए प्यार ना बढ़ता, झूठा ना पीना चाहिए, खाना चाहिए। किसी का भी झूठा नहीं खाना खाना चाहिए, ऐसे गुरुदेव बोलते हैं जो भागवत कथा सुनाते हैं।
और खाना तुम्हारा तुम्हारा झूठा फेंक दूँ?
और हाँ, लड्डू की ड्रेस दिखा दे, दिखाइए दिखाइए लड्डू की ड्रेस दिखा।
नहीं नज़र लग जाएगी नज़र।
ए दिखा ना,
दिखाई दे अभी।
ए लड्डू की ड्रेस लाए हैं गाइस हम, आ, पर्पल कलर की है, बहुत प्यारा लग रहा था अभी लड्डू।
बिल्लू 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 हेवन की,
ब्लू हेवन।
बिल्लू की है।
<laughs>
अभी दिखाता है।
तुम बिस्तर कब करोगे?
घोड़ी शेर कब आएगी?
पता है सौ रुपए की लेकर आए हैं, सौ पचास रुपए की मिली है ये, पचास रुपए की फ्रेंड्स।
बस एक वैसे वो मुक्का गुस्से मार दे इधर तुम आ जाओ नाचते मार दे उधर चले जाओ।
देखो चड्डा, ये चड्डा है, और ये देखो
देखो गाइस कैसी लग रही है। वाह कितना क्यूट लगेगा ना लड्डू, जब इसे पहनेगा तो बहुत प्यारा लगेगा।
ऐसे है।
तो हम लड्डू को पहनाएंगे, ये कल नहाएगा लड्डू तब।
तो कैसे लगे हमारे लड्डू के कपड़े कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और जैसे कि हम कॉटन के कपड़े पहनते हैं, मैं भी पसंद करती हूँ लड्डू को कॉटन के कपड़े ही पहनाना। और जो चिकने कपड़े होते हैं तो वो उसमें मैं, मुझे लगता है कि लड्डू को गर्मी लगेगी, इसलिए मैं वो कपड़े नहीं पहनाती हूँ। तो गाइज़ आज का ब्लॉग मेरा कैसा लगा है आपको कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। कहाँ कहाँ से आप लोग मेरा ब्लॉग देखते हैं मुझे कमेंट में बताइएगा। और लाइक करें, सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें। Bye bye, good bye.
तेरे पीछे।